हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम फिर एक रिज़ल्ट लेके आए हैं जो कि व्हीकल मैकेनिक का रिज़ल्ट इशू कर दिया गया है। जैसा कि आप लोगों को पता है, जितने भी कैंडिडेट कैंडिडेट थे जिनने एग्ज़ाम दिया है, आज उन कैंडिडेट को भी ये वीडियो देखना काफ़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वो कैंडिडेट जो एग्ज़ाम के लिए रिटन एग्ज़ाम देने गए थे वो अपने मार्क्स यहाँ देख सकते हैं कि कितने मार्क्स उनके एग्ज़ाम में आए हुए थे, कितने मार्क्स पे मेरिट लगी हुई थी। ठीक है, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कौन सी एडवर्टाइजमेंट थी, कितनी वैकेंसी थी, कौन सी ट्रेड की वैकेंसी थी, किस किस कैटेगरी की वैकेंसी थी और कब आपका मेडिकल होने वाला है और किस किस डेट को आपको रिपोर्ट करना है और कितने कैंडिडेटों को टोटल इसमें बुलाया गया है और सभी कैंडिडेट जिसने भी रिटन एग्ज़ाम में बैठा था वो अपने मार्क्स भी शो कर सक शो कर दिए गए हैं। बीआरओ की तरफ से वो अपना मार्क्स देख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे जो कि आप लोग देख रहे हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर है ज़ीरो चार दो हज़ार बाईस की भर्ती थी, जिसमें वैकेंसी थी दो सौ छत्तीस, ट्रेड व्हीकल मैकेनिक के लिए थी और category U R S C S T O B C E W S के लिए था। और इसका written exam centre, physical trade जितने भी रिक्रूटमेंट प्रोसेस होती है B R O school and centre Dighi camp Pune में चलती है। ठीक है, अब यहाँ पे बात करेंगे पॉइंट नंबर वन की, जिसमें लिखा है the physical efficiency test practical test for the post of vehicle mechanic under advertisement zero four oblique twenty twenty two we held eight August twenty twenty three to twenty two August twenty twenty three at B R O school and centre. ठीक है, इसमें बताया गया है कि जो व्हीकल व्हीकल मैकेनिक की भर्ती निकली थी जीरो चार दो हज़ार बाईस के तहत, एडवर्टाइज के तहत जो भर्ती थी, जिसका फिजिकल और प्रैक्टिकल टेस्ट आठ आठ अगस्त से लेके बाईस अगस्त तक चला था, वो भी कहाँ पे B R O school and centre Pune में। ठीक है, अब जो कैंडिडेट पीईटी यानी कि प्रैक्टिकल और फिजिकल में पास हुए हैं, रिटन एग्ज़ाम के बेस पे जो मेरिट लगाई गई उसे पास करके जो कैंडिडेट आगे के प्रोसेस के लिए प्रमोट किए गए हैं, उन कैंडिडेटों को 2 सितंबर 2023 को बुलाया गया है बुलाया गया है मेडिकल के लिए। ठीक है, प्राइमरी मेडि, मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए। अब यहाँ पे हम बात करेंगे पॉइंट नंबर थ्री, इसमें बताया गया है कि आपकी जो कैटेगरी वाइज परसेंटाइज है वो आपकी सिलेक्शन के लिए जो लगाई गई है वो आपकी रिटन एग्ज़ाम की बेस पे लगाई गई है, जो कि आगे की रिक्रूटमेंट के लिए आपको ले जाया गया है, जैसा कि मेडिकल के लिए, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पे cut off की, तो जिसमें you are category की cut off गई है ninety seven point three zero five eight six four, ठीक है। और एस सी कैटेगरी की cut off लगी हुई है ninety four point five zero eight eight nine four percentage. S T की बात करें तो eighty four point six five two two seven eight, O B C की बात करें तो nine six point five two two four one one और ई डब्ल्यू एस की बात करेंगे ninety two point five five one five zero six, ठीक है। अब यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि आप लोग सोच रहे होंगे कि ये जो cut off लगाई है इन्होंने सिक्स डिजिट तक ये पॉइंट की बात क्यों लगाई। इसका मतलब है कि यहाँ पे अगर जो लास्ट में आपके जो सिक्स डिजिट हैं वहाँ पर भी काफ़ी बच्चे अपना स्टैंड कर रहे थे, तो उनको भी हिसाब से लेना था अपनी वैकेंसी के हिसाब से, अगर उसको उनने बैलेंस करते हुए बनाया है, ठीक है, जिससे इतने मार्क्स तक के लड़कों को लिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे नोट करके एक लाइन दी गई है रेड में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें बताया गया है candidate have only been provisionally selected for primary medical examination and same is no way assure of final selection, ठीक है। ये आपका मेडिकल के लिए है, आप एकदम श्योर नहीं हो कि आपका फाइनल सिलेक्शन है, अभी आपका मेडिकल बाकी है, ठीक है। अब देखेंगे फोर नंबर, जिसमें बताया गया जो भी प्रोविजनली सिलेक्टेड कैंडिडेट है उन्हें सलाह दी जाती है कि अपने जो Tank Gate B R O school centre पे है मेडिकल के लिए आप लोगों को वहाँ पर रिपोर्ट करनी होगी, जो भी डेट मेंशन की गई है और जिस टाइम नौ बजे आपको वहाँ पे पहुँचना है, जिस टाइम नौ बजे आपको पहुँचना है, जिस डेट आपको बताई गई होगी आपके नाम के हिसाब से, ठीक है। यहाँ पे पांचवी लाइन, पांचवा पॉइंट देख लेंगे, जिसमें बताया गया है जो कैंडिडेट मेडिकल में प्रेजेंट नहीं हो पाएगा यानी कि एब्सेंट रहेगा तो उसे आगे कोई चांस नहीं दिया जाएगा, इसलिए सभी कैंडिडेट अपना टाइम से पहुँच जाएं। अगर आप एब्सेंट रहते हैं और फिर बाद में कोई भी क्लेम करते हैं तो वो आप नहीं कर सकते, इसलिए अपना टाइम से जिस डेट को बताया रिपोर्ट के लिए उस डेट को आप रिपोर्ट कर दें और टाइम से, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेंगे कैंडिडेट को, यहाँ पे name of provisionally selected candidate for P M E serial number zero one two two three six तक दिए गए हैं, ठीक है। दो सौ छत्तीस तक लड़के जो वो लड़के हैं जो क्वालिफाई हुए हैं मेडिकल के लिए जा रहे हैं, ठीक है।
सबसे पहले तो मैं सभी कैंडिडेटों को बहुत बहुत बधाई दूंगा जो कि मेडिकल के लिए जा रहे हैं, वो भी एक पार्ट बनने वाले हैं, वीआरओ के को अपनी सेवा देने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे जो कैंडिडेट एक से 25 सीरियल तक जो भी कैंडिडेट 25 कैंडिडेट हैं वो दो तारीख को रिपोर्ट करना है नौ बजे, ठीक है। सभी के नाम के आगे उनका reporting time sorry reporting date दे रखी है, ठीक है। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पे आप लोग रिपोर्टिंग, ये रिपोर्टिंग डेट मेंशन की है, वो अपने नाम के आगे देख लें किस कैंडिडेट को कब रिपोर्ट करना है, ठीक है। और आप लोगों का जो मेडिकल है कब तक चलने वाला है, 25-25 कैंडिडेट को बुलाया जाएगा मेडिकल के लिए, ठीक है। और जिस कैंडिडेट को अगर और जानकारी चाहिए मेडिकल के बारे में तो वो कमेंट करके ज़रूर पूछ लें, या जो वीडियो बनाई है एस के टी मेडिकल, मेडिकल के स्टैंडर्ड पे, वही मेडिकल का स्टैंडर्ड सेम रहेगा, चाहे आपका व्हीकल मैकेनिक का हो, कोई भी ट्रेड का हो, जेई हो, एसएससी, सीजीएल से हो या यूडीसी, एलडीसी हो, ठीक है। तो जो मेडिकल स्टैंडर्ड है सभी का सेम है, तो आप लोग वो पुरानी वीडियो देख सकते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हैं। और यहाँ पे आपका जो मेडिकल है वो चौदह सितंबर तक चलने वाला है। पच्चीस पच्चीस कैंडिडेटों को इनने बुलाया है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट और हैं जो कि आप लोगों को लेके जाने हैं डॉक्यूमेंट के साथ, ठीक है। यहाँ पे लिखा है important notice for the provisionally selected candidate for the PME for the post of vehicle mechanic against and advertisement number zero four दो हज़ार बाईस, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जब आपका मेडिकल होता है तो उसी के साथ आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी करवा लेते हैं। तो आपको किस किस डॉक्यूमेंट को लेके जाना है ये भी आप लोग देख लें, ध्यानपूर्वक देख लें। आप वीडियो इसके बिल्कुल ना करें। जो कैंडिडेट मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर कर रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आने वाली से वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ओके, अब बात करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे बताया गया है कि जो मेडिकल के लिए कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है उन्हें डिगी कैंप पूना पहुंचना है, नौ बजे रिपोर्ट करना है, जैसा कि मैं बता चुका हूं। यहाँ पे बताया है कि सभी डॉक्यूमेंट के साथ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट प्लस छः copies duly attested by officer mention at page number five attested form, ठीक है। आप लोगों को अब क्या करना है, अब मेरी बात ध्यान से सुनें। ये जो अटेंडेशन फॉर्म है ये आपको सात कॉपीज़ लेनी, ले जानी है, जैसे आप एक एक कॉपीज़ को गजेस्टेड ऑफिसर से अटेस्ट करवा सकते हैं, जिसमें आप इसमें लिखा है कि photograph at page number one must be attested by officer mention in page number five of attestation form duly in facing with the name designation stamp, ठीक है। जो अटेंडेशन फॉर्म का फ़र्स्ट पेज है और फिर फाइव पेज है, वो ऑफिसर भरेगा, पूरा फिल करेगा और राउंड सील का स्टैम्प लगाएगा, ठीक है। वो अपना पद भरेगा, किस पद पे है वो आप लोगों को पता ही होगा कौन कौन साइन कर सकता है, ठीक है। और आपको यहाँ पे सेकंड पॉइंट में लिखा है कि पेज नंबर छः पे आपको ऑफिसर से अब उसका पद और फ़ोटो चिपका के राउंड सील पे उस पर लगवा के ऑफिसर से उसका पद भरा जाएगा, डेस्टिनेशन भरा जाएगा, वो आपको कितने सालों से जानता है ये भरा जाएगा। ये सब कुछ करवा के आप लोग कंप्लीट करवा लें, ठीक है। जिस कैंडिडेट को अटेंडेशन फॉर्म चाहिए वो मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा होगा, वहाँ पे सारे डॉक्यूमेंट आपको मिल जाएंगे फॉर्मेट में, ठीक है। और फिर आपको दूसरा डॉक्यूमेंट है आपका प्रूफ ऑफ रेजिडेंस, ठीक है, निवास पत्र जिसे बोलते हैं। फिर है आपका क्वालिफिकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जो कि ओरिजिनल मार्कशीट है, टेंथ है, ट्वेल्थ है, और आपकी जो भी आपके इसमें मांगी हुई थी आईटीआई की, व्हीकल मैकेनिक की थी, तो आईटीआई से जो भी सर्टिफिकेट मांगी थी वो आपको लेके जाना है, ठीक है। और कास्ट सर्टिफिकेट है वो आपका होना चाहिए। फिर आपका जो भी कैंडिडेट मैरिज है तो उनका मैरिज सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक है। मैरिड होने के साथ साथ अगर कैंडिडेट ने अप्लाई किया है कि मैरिड है वो, तो अपना मैरिज सर्टिफिकेट ज़रूर बनवा के ले जाएं। और एक्स सर्विसमैन कोई कैंडिडेट है तो वो भी अपना सर्वे वो लेके जाए सर्टिफिकेट। और एनओसी का अगर किसी ने एनओसी लगाई है तो एनओसी भी, और कम से कम दस recently coloured passport size photo भी लेके जाना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका जो मेडिकल चलेगा वो पुणे में चलेगा कम से कम एक वीक तक, तो अपना जो रहने का खाने का जो भी समय लगेगा वो आपको खुद अपने ऊपर से अरेंजमेंट देखना है। इसमें बीआरओ भी कुछ नहीं करेगा, जो भी स्टे और फूडिंग का है खर्चा वो आपको उठाना उठाना पड़ेगा। तो इसकी व्यवस्था करके ज़रूर जाएं, क्योंकि एक से दो वीक का टाइम लग जाता है, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे मेंशन किया है उनने, तीन से चार दिन टाइम लग सकता है, मैक्सिमम एक वीक का टाइम लेके चलें आप लोग।
यहाँ पे कुछ और डॉक्यूमेंट है जो कि बैंक पासबुक है, जॉइंट अकाउंट होना चाहिए जो कि, ठीक है, चेकबुक जॉइंट अकाउंट के साथ होना चाहिए, नेफ्ट मैंडेट फॉर्म होना चाहिए, Aadhaar card, PAN card, NPS, proof of present address, proof of date of birth, ठीक है, ये सारे डॉक्यूमेंट आपके होने चाहिए। और इम्पोर्टेंट पॉइंट ये नाइन नंबर का और है जो कि आपको C B C, urine, R E M E और blood grouping, R H type, ये सारे टेस्ट गवर्नमेंट हॉस्पिटल से करवा के ले जाने हैं आपको, ठीक है, जो कि एक मंथ से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। तो आप लोग अपना ये टेस्ट सरकारी हॉस्पिटल से करवा सकते हैं, ठीक है। अगर फिर भी आपका कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अब यहाँ पे देखेंगे जो कैंडिडेट एग्ज़ाम देने गए थे वो कैंडिडेट अपने मार्क्स देख सकते हैं। सभी कैंडिडेट के यहाँ मार्क्स शो किए गए हैं कि जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग, शुभम तनेजा करके एक कैंडिडेट था जो कि सीरियल नंबर वन पे है, जिसका सबसे ज़्यादा मार्क्स इसमें था 98.48, ठीक है। ये कैंडिडेट पास होते हुए भी फेल हो गया क्योंकि ये एब्सेंट हो गया था फर्स्ट डे, ठीक है, यानी कि जिस दिन फिजिकल था उस दिन ये रिपोर्टिंग टाइम पे टाइम से नहीं पहुंचा होगा या तो पहुंचा नहीं होगा, एब्सेंट था, इस वजह से ये फेल हो गया, ठीक है। इसी तरह से सभी कैंडिडेट अपने मार्क्स देख सकते हैं। ये आपके यहाँ पे मार्क्स शो किए गए हैं, सभी कैंडिडेट अपने मार्क्स देख लेंगे। फिजिकल के लिए कितने कैंडिडेटों को इनने बुलाया था वो भी आपको यहाँ पे बता देते हैं, ठीक है। फिजिकल इन लोगों ने कराया था अड़तालीस सौ चौंसठ कैंडिडेटों का, नहीं सॉरी, ये रिटन एग्ज़ाम में इतने कैंडिडेट बैठे थे, अड़तालीस सौ चौंसठ लड़के बैठे हुए थे, ठीक है। ये सभी के मार्क्स हैं, ठीक है, अपने अपने चेक कर लें, ठीक है। फाइनल जो रिजल्ट बना है 236 कैंडिडेट ही पास किए गए जो कि मेडिकल के लिए बुलाए गए हैं, ठीक है। इसके बाद अगर मेडिकल में भी आपका अगर डाउट है कोई पॉइंट को लेके तो वो आप जो पुरानी वीडियो है मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप लोग उसको जा जाके ज़रूर देख लें। वो एस के टी कैंडिडेट के ऊपर बनाया था, मगर श्योर उसी तरह से मेडिकल होने वाला आपका स्टैंडर्ड सेम है, कोई अलग स्टैंडर्ड नहीं है, तो इसलिए मेडिकल सभी का सेम है। आप वीडियो उसे ज़रूर देख लें, उससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। और कोई भी फॉर्म को अगर फिलअप करने में दिक्कत हो रही हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। ओके, जय हिंद भाइयों।